बाइस अब हो गया रहा है इस सोचल मीडिया पर पहले बिनोद जो है वो बहुत जादा ट्रेंड कर रहा था अब सड़क 2 का ट्रेलर जो आया है वो उसकी वीडियो जादा वायरल हो रही है भारत की सबसे जादा मोस्ट डिसलाइक वीडियो बन गई है मुवी ट्रेलर में अब थोड़ा साना यूटूब का अल्गोरिथम समझते हैं किसी वीडियो को सबसे ज्यादा डिसलाइक देने से क्या वीडियो ट्रेंड में नहीं जाएगी या ऐसा तो नहीं हो रहा ना तुम देख सकते हो कि यह ट खड़ी होगी थी उनको पता था कि मुके इस बड़ जो है वो नेपोटीजम का बाप या करण जोर के बाद आने वाले हैं कैसे उस इंसान ने नेपोटीजम करके शुशान सिंग राजपूत को या फिर उनके खिलाफ कैसे ट्वीट उन्होंने किये थे ऐसा बद दिमाग इ क्या उसे यह नहीं पता कि इस टाइम पर जहां पर शुशान सिंग राजपूत की डैथ को लेकर CBI इंक्वाइरी की मांग हो रही है ट्वीटर पर बहुत साइट्विट से ही जब उनकी सुसाइट की थी तब से वो ट्वीट जो है वो ट्रेंड कर रहे हैं तो क्या इस मुक पर्मोशन नाम की चीज होती है चाहे वो अच्छी हो चाहे बुरी हो बट पर्मोशन होना चाहिए आपने पदमावत मुवी का नाम सोना था जब वो मुवी आई थी कितनी ज्यादा वो कंट्रोवर्सी के अंदर रही थी स्टार्टिंग में उसका नाम पदमावती था तब उस मोवी को लेकर कितना हाइप क्रियेट हो गया था पुरी दे पुरा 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 देस बारे में जानने लगए था तब एक माइंडसेट बने स्टाट हो जाता है कि अ इस मोवी को एक इस मोवी को बशनो सब्फ धिनर के साथ हो रहा हूँ है लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा डिसलाइक करने के लिए दूसरों को शेयर कर रहे हैं ट्वीटर पर जब मैंने देखा ट्वीटर पर लोग ये ट्रेंड करवा रहे हैं इस सड़क्टू का ट्रेलर जो ट्रेंड कर रहा था कुछ टाइम पहले कुछ टाइम से मैंने देखा था जब ये ट्रेंड कर रहा था लोग वीडियो शेयर कर रहे थे लोग बता रहे थे कि इसकी वीडियो आ चुकिए डिसलाइक करो हर जगह पर वाटसब के ऊपर इसकी वीडियो शेयर करके इस पर डिसलाइक करने की मांग की जारी थी तुम क्या सोच रहे हैं तुम जाने अंजाने में बेफकुफी में इसकी प्रमोशन खुद कर रहे हो और भारत की जनता तो सबसे ज़्यादा भेड़ चाल चलने वाली है उनको बस एक चीज़ चाहिए होती है कि हाँ पहले बिनोत था अब ये वीडियो आ गई है तो इसके उपर क्यों न एकदम डिसलाइक करने स्टार्ट कर दें इसको सबसे ज़्यादा मोस्ट डिसलाइक वीडियो बनाते हैं अरे जड़ा एक बार अपने दिमाग के ढखन कोल के सोचो क्या इससे कोई फरक पड़ेगा उस इंसान को अच्छे से पता है कि इस वक्त जो माहौल बनाओ है उसके खिलाफ है फिर भी वो वीडियो लेकर आते हैं क्योंकि उसे पता है पर्मोशन मिलेगी भाई साब उसकी वीडियो लोग जान बुझ कर देखेंगे लोग वीडियो डिसलाइक करने के लिए आएंगे आएंगे लोग उसकी वीडियो पर आएंगे अटलिस्ट यह बहुत बड़ी बात होती है और तुम लोग उसमें बहुत बड़ा योगदान दे रहे हो यार अपनी बेवकुफी से फरक तो तब पढ़ता है अगर तुम लो लोगों को सपोर्ट करो उन लोगों को आगे लेकर आओ जिनके पास एक्चुल में टैलेंट है जो बहुत जादा स्ट्रगल कर रहे हैं अगर तुम उनके साथ खड़े होना कसम से उन्हें कोई भी नहीं ही ला सकता क्योंकि जनता सबसे बड़ी होती है जनता की पावर जिस अगर जब यह अपनी सोच बदलोगे ना या तब चीजें बदलेंगी वरना तुम ऐसे ही आलसी के आलसी पड़े रहोगे जब एक माहुल क्रियेट होगा तब तुम जैसे होते हैं अपने धर्ती में सर गड़ा के रखता है और जब कुछ ऐसा माहुल क्रियेट होता है तो उसका सई यूज करो लोगों को सुपोर्ट करो तुम्हें जिनको एक्च्वल में जरूरत है तुम लोगों की तुम उनके साथ खड़े हो ऐसे नफरत करने से तुम सोचोगे ऐसे डिसलाइक मार देने से तुम्हारे लिए वो कुछ हो जाएगा उस वो मुवी आएगी नही यह काम जलता रहेगा बट एच्वल में फर्क कब पड़ेगा फर्क तब पड़ेगा जब तुम लोग अच्छे टैलेंट को अच्छी चीजों को प्रमोट करना शुरू कर दोगे तो बस आज के लिए इतना है थैंक्स वोचिंग इस वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो मे जाए हिंदा